अगर आपको जीवन में सफलता पानी है तो आपको नमास पढ़ना बहुत जरूरी है, खुदा की इबादत करना बहुत जरूरी है लेकिन यहाँ पर अगर हम आए है तो एक अलग ही सुकून है जो शायद ही कभी महसूस होता है किसी को आज यहाँ पर मुझूद जो लोग हैं उसे जानेगे जख बहुते हैं किसी कर्म सत्राइभ नहीं है किसी कि अज़ मुझूग है जो आपक्राइभ जब है एको भी मुझ खुए है किसी किसी है जए जब है जगला है आज जिस तन्वा से इस नहां को चाब रायोश के बाते हैं शास हुसैन, बाशास हुसैन, दी अस्त हुसैदी, पनास हुसैन, दर्दाद इनन्दाद, दर्दस्त यजीद, हक्का कि बिना लाईलास्त हुसैन ये जरी मुबारक जो है, ये हमारे मौलाना साब ने इसको अतिया किया है यहां पर Aliyah Azgar Haiès Supreme ने और जो बॉम्बे के रहने वाले हैं उन्हों ने वहाँ बॉम्बे से इसकातिय किया है चिया घएमाद् वांवादा इवर्गा में जो ये जरी यहां पार नस्प की गई है ये मुला हुसैन जो कर्बला में शहीद हुए है यहां उनके जितने भी खान्दान के थे, यहां उनके साथ रहने वाले थे, जिन्हों ने जो आज से 14 सो साल पहले मैदान करबला में अपनी शहादत दे कर और इसलाम की बनियाद रखी, जो कि आज तक जो मंदिरों में, जो मस्जिदों में, जो कहीं भी जो भी आवाज उठत होते हैं और ये जो हमारा इमाम बारगा है ये किसी भी सियासी या किसी और तन्जीम के साथ बावस्तगी नहीं है ये सिरफ गम-हुसैन मनाने का एक मकसद है गम-हुसैन मनाने का एक स्थान है गम-हुसैन मनाने का एक कर सकते जो हमारे दिलों में इमाम हुस्यन के लिए जो मोहबत है यानकी शहादत का जो सिला आज तक जो हमारे पास है वो सब उन्ही का दिया हुआ है इमाम हुस्यन वो शक्सियत थी जिनों ने कभी भी जो है बेंस्वी नहीं होने दी इनसाफ के लिए उन्हें हक के लिए अपने सरों की कुर्बानिये दे दी और आज इस माहोल में इस हमारे जम्मू कश्वीर में जो भी यहां पर जो हलात है यह जैसा भी है उसमें से हम लोग बिल्कुल दरकिनार हैं हम यहां पर जितना भी शिया कमुनिटी है और जो भी अंजमन हैद्री के कारकून है सब अमन पसंद है और यह एंट्र टर्रियरिज्म है सिर्फ हम लोग बारतिय हैं हिंदी हैं हम बतन हैं हिंदो सता हमारा और उसी के साथ ही मैं आप ये जलील शाह साथ है उनके मैं कहते बिस्मिल्लाइ रौहमान रौहीम, मैं स्जीद जिली लाइन शाह, हंजमने हैदरी की तरफ से चंद गुजाशात करने जा रहा हूँ, वो यह कह, यह मुहर्म अलहराम का महीना, इसमें आखाए नामदार स्वाल सलम के नवासे का जिक्र बड़ी जोर शोर से किया जाता है, यह सिर्फ शिया ही नहीं, बलकि दुनिया के हर वो फर्द जिस पर जल्म होता है, वो एमाम हुसेन लिएसलाम को अपना मसिया, अपना रहबर बना कर, अपनी जिन्गी का, मसिबतों का आजला करता है, सबसे पहले में गुजारशे करूं, कि हमारे जो प्राफिट, जो इस दु दुनिया में देशी फिलाए, उस वक्त दुनिया में अजीब किसम का महुल था, हर उस तरफ दुरिंगी थी, जल्म और तशद्द था, और एक बाप अपनी बेटी को जिन्दा मारना अपने आपके लिए फखर समीदा था, लेकर हमारे आका इनामदार से लिए उसकरदार अपने उसी बाप के दिल में एक ऐसा दर्द पैदा किया, कि वो अपनी बेटी किया, हर एकी बेटी को अपना बेटी समयना उसने अपना शेवा समय लिया, अगर किसी किसी की बेटी की बेटी की बेटा था, तो वो अपनी बेटी समय के उसकी हफाज़त किया कर रहता है, आ जिसे अबुडिक नियुग्ला उसल्लाम कर्नी कि अग्मण इंफानी की कि ये धिनिगला में हुचाइग उस्धर्ण जु सिथा, अगर एपने इंफान आपको बचाना उन्सल्तृ, एपने आपको कुर्मण देनी पड़ेगी। तो ये यजीद जुद्धा एक खतनाक दश्टगर था जिसने इमाम असे लिए को कर्बला में बलाया दावत दे कर वहाँ वहाँ पहुंचे वहाँ उनके साथ जंग की और जिनके पास कोई असला नहीं था लेकिन जंग करके उनको प्यासा शहीद कर दिया गया उनके अलव अयाल के साथ फिर यहां तक ही नहीं उनुने उसने ये छोड़ा बलकि उनकी मस्तूरात को कैद करके बेक जादा उन्ट उन पर बठाकर कोसुमील सफर तहक राया और उसके बाद यजीद के दरबार में कही सा कितनी अरसे के बाद यह जीद के दरबार में पहुंचाया है लेकिन हक परस्त यह दर्स उनका यही था कि हक के लिए चाहे कोई भी मजलुम हो उसका साथ दिया जाए यह हमारी जो है यह माह-गर्रम मैं उसी दर्स का आगास किए जाता है उसी दर्स को रिपीड किया जाता ह है ताके हम इसी भी मजलूम के जो है तो उसके साथ प्रशानी हो तो हम उसका साथ दे सके हैं ये हमारा हिंदोस्तान जिस कंट्री में हम रह रहे हैं हमारे इस हिंदोस्तान में हमें हर किसम की सोलित है हमें ये जो हम जब भी हमारे ये प्रोग्राम होते हैं तो हिंदोस्तान की स्कूर्टी अधनिसान की हकूमत हमारे इन प्रोग्रामों को बहतरीन तरीके से काम्याब करने में हमारी मुद्द करती है हालाद कितने भी नाखुशगवार क्यों नहूं लेकिन हमारे हर प्रोग्राम को अजाज़ती दियादी है और क्योंके हर एक दुनिया समीती है कि हम अमन पसंद हैं और हम हमेशा अमन और स्लामती का ही पेगाम देते हैं